नमस्कार, मैं हूं जैनिश मसीह और आपका स्वागत है Public Asia News में। अब वक्त है madhya pradesh की बड़ी खबरों से आपको रूबरू कराने का। पहली खबर की ओर बढ़ते हुए आपको बता दें, इंदौर कांग्रेस के अधिकृत प्रत्याशी अक्षय बम द्वारा नामांकन पत्र वापस लेने के बाद कांग्रेस नेता मोती सिंह ने हाईकोर्ट में याचिका दायर कर खुद को कांग्रेस का अधिकृत प्रत्याशी घोषित करने की मांग की है। मोती सिंह की ओर से पैरवी कर रहे एडवोकेट विभोर खंडेलवाल ने बताया कि कांग्रेस द्वारा जारी बी फॉर्म में दो प्रत्याशियों के नाम थे। इसमें अक्षय बम का नाम अनुमोदित यानी अप्रूव्ड प्रत्याशी और मोती सिंह का नाम वैकल्पिक यानी ऑप्शनल प्रत्याशी के रूप में दर्ज था। बता दें कि जिला निर्वाचन अधिकारी ने मोती सिंह का नाम इस आधार पर निरस्त किया है कि उनके फॉर्म पर प्रस्तावक के रूप में 10 लोगों के बजाय सिर्फ एक व्यक्ति का नाम था, जिन्होंने हाईकोर्ट में याचिका लगाकर चुनाव चिन्ह आवंटित करने की मांग की है। वहीं अगली खबर की ओर बढ़ते हुए आपको बता दें, भाजपा के राष्ट्रीय महासचिव के तौर पर 10 सालों तक केंद्र की राजनीति में सक्रिय रहे कैलाश विजयवर्गीय ने कांग्रेस प्रत्याशी अक्षय बम का नामांकन फॉर्म वापस कराकर दिल्ली दरबार तक ये संदेश पहुंचाया है कि वो चुनावी मैनेजमेंट के माहिर खिलाड़ी हैं। शहर के लोग मान रहे हैं कि इंदौर में भाजपा की स्थिति वैसे भी मजबूत है। अगर बम भाजपा में नहीं आते तब भी भाजपा उम्मीदवार शंकर लालवानी को कोई बड़ी चुनौती नहीं थी, मगर बम की नाम वापसी की देन इंदौर लोकसभा सीट देश भर में चर्चा का विषय बन गया। विजयवर्गीय ने बम की नाम वापसी के बहाने केंद्रीय नेतृत्व की नजरों में नंबर बढ़ाए हैं, मगर ऑपरेशन सूरत टू विफल रहा। बता दें कि सूरत में भाजपा प्रत्याशी बिना किसी विरोध चुने गए, इंदौर में ये नहीं हो पाया। वहीं अगली खबर की ओर बढ़ते हुए आपको बता दें, शहडोल जिले में अतिक्रमण के खिलाफ नगर पालिका ने सोमवार को ताबड़तोड़ कार्यवाही की। नगर के सब्जी मंडी रोड पर दुकानदारों ने अतिक्रमण कर रखा था, जिससे आवाजाही में काफी परेशानी होने लगी। लगातार शिकायतें मिलने के बाद नगर पालिका अमले ने जिला प्रशासन एवं पुलिस प्रशासन के साथ सोमवार को अतिक्रमण हटाने की कार्यवाही शुरू कर दी। इस कार्यवाही के प्रभारी शरद गौतम ने बताया कि सब्जी मंडी से कोतवाली पहुंच मार्ग पर बड़े-बड़े दुकानदारों ने अपनी दुकान के सामने सामान रखकर अतिक्रमण कर रखा था, जिससे सड़क सकरी हो रही थी और आवाजाही में भी दिक्कत होने लगी थी। सब्जी मंडी होने की वजह से भीड़ ज्यादा होती और सड़क सकरी होने से लोगों को समस्याओं का सामना करना पड़ता है। वहीं अगली खबर की ओर बढ़ते हुए आपको बता दें, खंडवा रेलवे जंक्शन पर मंगलवार सुबह करीब सवा आठ बजे खंडवा इटारसी ट्रैक पर मालगाड़ी के पांच डिब्बे इंजन से अलग होने के बाद पटरी से उतर गए। ट्रैक पर पीछे की ओर करीब 250 मीटर तक लुढ़कने के दौरान डिब्बे ओएचई लाइन के पोल से टकराने पर कई पोल क्षतिग्रस्त हो गए। इससे पावर सप्लाई ठप हो गई। इस हादसे से दिल्ली मुंबई ट्रैक पर ट्रेनों की आवाजाही प्रभावित हो गई।
रेलवे का अमला सुधार कार्य में जुट गया। हादसे की वजह से खंडवा जंक्शन के प्लेटफॉर्म नंबर पांच और छह के ऊपर से गुजर रही पावर सप्लाई को बंद कर दिया गया, जिसके चलते दुर्घटना के वक्त प्लेटफॉर्म नंबर पांच पर खड़ी भागलपुर सूरत एक्सप्रेस को जंक्शन पर ही रोक दिया गया, जिससे उसमें बैठे यात्री परेशान होते दिखाई दिए। वहीं अगली खबर की ओर बढ़ते हुए आपको बता दें, जबलपुर में एक फाइव स्टार होटल में फिर आग लगने की खबर सामने आई है। शहर के आलीशान होटल विजन महल में आग इतनी भीषण लगी कि लाखों का सामान जलकर खाक हो गया। हादसा बीती देर रात करीब डेढ़ बजे का हुआ है, जब यहां वेडिंग पार्टी चल रही थी। इस दौरान लाखों का सामान आग के हवाले हो गया। हालांकि आग की वजह का अभी तक कोई पता नहीं चला है। मामला जबलपुर के थाना गो, गोरा बाजार के विजन महल होटल का है, जहां आग लगने की सूचना पाकर दमकल की छह गाड़ियां मौके पर पहुंची और हालात पर काबू पाए। बताया जा रहा है कि आग ने इतना विकराल रूप ले लिया कि मेहमानों समेत होटल में ठहरे सभी यात्रियों को बाहर भागना पड़ा। ऐसे ही तमाम खबरों के लिए देखते रहें Public Asia News. धन्यवाद।